आए सोल्यूशन में कि किस तरह से हमने कैश फ्लो स्टेटमेंट जनरेट की। Cash flow from operating activities, ये जो earning before interest and tax है, इसकी वर्किंग डिटेल में मैं आपको दिखाऊंगा कि how this figure is derived. क्यों कि आपके पास इनकम स्टेटमेंट एज सच बनी हुई नहीं है जहाँ से आपको ये फिगर उठानी होती है। अब ये क्योंकि है नहीं तो इसकी डेरिवेशन दिखानी पड़ती है। So far depreciation is concern, वो प्लांट की है या फिक्चर्स की हैं, वो सारी एड बैक होती है। उसकी रीज़न कि इसमें कैश आउटफ्लो तो होता नहीं है। जहाँ तक है इंटरेस्ट रिसीव्ड और इंटरेस्ट पेड, इंटरेस्ट पेड तो यहाँ आएगा और टैक्स पेड भी यहाँ आएगा। ये देखिए ज़रूरी है कि ये दो फिगरें इंटरेस्ट पेड और टैक्स पेड इसी पोर्शन में आएगा। लेकिन अगर इंटरेस्ट रिसीव्ड है तो सब हम ये भी कह सकते हैं कि जी ये तो फिर आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आनी चाहिए, तो वहाँ भी ठीक है और यहाँ भी अलाउ है, यानी स्टैंडर्ड इसको मना नहीं करता। जहाँ तक चेंज है इन वर्किंग कैपिटल में, उसमें आप देखें कि अकाउंट रिसीवेबल बढ़ गए हैं तो ये आपका आउटफ्लो है, और अगर सिंपल है कि अगर करंट एसेट्स बढ़ेंगे तो आउटफ्लो है, यानी ख़रीदें तो आउटफ्लो है, और अगर कम होते हैं तो इनफ्लो बनेगा। करंट लाइबिलिटीज़ के बारे में ये है कि अगर वो बढ़ती हैं तो इनफ्लो है और कम होती हैं तो आउटफ्लो है। तो इस केस में इंक्रीज़ हुई है अकाउंट्स पेएबल में, इसलिए ये फिर इनफ्लो है। तो cash inflow from operating activities seventy six thousand eight hundred का है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आपने परचेज़ की प्रॉपर्टी, आपने सेल की मशीनरी, आपने सेल की फिक्चर, तो परचेज़ की तो आउटफ्लो, सेल की तो इनफ्लो। मैंने एक्सप्लेन किया था कि कैसे वो फिगरें यहाँ आएंगी। परचेज ऑफ फिक्चर्स, अगेन ये प्रॉपर्टी और फिक्चर्स का अकाउंट बनाकर देखें, अगर इसमें इंक्रीज आ रही है तो that means कि you have purchased it. Government stock अगर आपने बाई किए हैं तो ये आ जाएंगे, और परचेज ऑफ मशीनरी भी इसमें आ गई। फिर cash flow, cash outflow from investing activity, यहाँ नोट करें एक पॉइंट कि आपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी अगर बढ़ी है तो उसकी फंडिंग कहाँ से हुई? वो फंडिंग हुई आपकी ऑपरेशन से, क्योंकि वहाँ पर आपके पास 76 मिलियन अवेलेबल है, जबकि यहाँ 69 आपने यहाँ खर्च कर दिया है। और सिर्फ यही नहीं है कि आपने रिडम्पशन किया है शेयर्स को, वो 70 मिलियन था, 30 मिलियन रह गया, तो इसका मतलब 40 पे हुआ, लेकिन चूँकि आपने प्रीमियम पे पे किया है, रिडम्पशन के वक्त प्रीमियम पे पे किया है, तो वो आपको 42 की आउटफ्लो हुई। डिविडेंड जो पेड उसने बता दिया है, आ गया है। और बैंक ओवरड्राफ्ट के बारे में ये था कि आप इसको चाहें तो नीचे ले जाएं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में, और अगर ये बैंक ओवरड्राफ्ट परमानेंट फीचर बन जाता है तो फिर इसको हम लॉन्ग टर्म लोन में ट्रीट कर लेते हैं। दोनों तरह से एक्सेप्टेबल है।
शेयर इशू एट प्रीमियम, जो आपने शेयर इशू किए प्रीमियम पर, वो फिगर जितने में इशू किए याद रखें। अगर आपका दस रुपये का शेयर बारह में इशू हो रहा है तो आपको तो बारह रुपये आ रहे हैं ना, तो बारह रुपये आपको इनफ्लो में दिखाने होंगे। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और फाइनेंसिंग एक्टिविटी को गौर से देखें तो आपने एक तरफ तो लोन रीपे किया है रिडम्पशन का फोर्टी टू मिलियन का, दूसरी साइड पर आपने शेयर भी तो इशू किए। तो शेयर इसलिए भी इशू किए क्योंकि देखिए ह्यूज इन्वेस्टमेंट की है आपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स के लिए आपको लॉन्ग टर्म फंड की ही ज़रूरत होती है, सारे का सारा वर्किंग कैपिटल से हम नहीं ले सकते हैं। तो बाकी जहाँ तक रह जाता है कि balancing figure, cash inflow from the financing activity और net increase in cash and cash equivalent is eleven thousand two hundred. Opening balance आपका था टू हंड्रेड का, आपने अकाउंट्स में देखा, और जो क्लोजिंग बैलेंस आपको नज़र आएगा, आपकी फिगर जो इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट में दी गई हैं वो अलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो ये आपका अकाउंट्स में मैच होना चाहिए कि ओपनिंग में कैश कितना था और अब हमारे पास इस साल जो बचा और क्लोजिंग में कितना रह गया। तो ये फिगर रिकनसाइल होना ज़रूरी है। Thank you very much.